सब्सक्राइब कीजिए dhyeya ias channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
महात्मा गांधी जी का मानना था कि भारत की आत्मा गांव में बसती है। हमारी सरकार इसी सोच के साथ आगे बढ़ रही है कि एक सशक्त ग्रामीण अर्थव्यवस्था देश के विकास की कुंजी है। लोकतंत्र की असल सफलता तब है जब शासन के सभी स्तरों पर जनता की भागीदारी सुनिश्चित हो। इसीलिए पंचायती राज व्यवस्था को लाने के लिए 24 अप्रैल 1993 को संविधान में 73वां संशोधन किया गया। तब से ही इस दिन को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के तौर पर मनाया जाता है। इस बार का पंचायती राज दिवस कुछ खास है क्योंकि ये पहला मौका है जब देश में लॉकडाउन के चलते प्रधानमंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ग्राम पंचायतों से रूबरू हुए। लॉकडाउन के दौर में कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने में ग्राम पंचायतों की अहम भूमिका रही है। ग्राम पंचायतों ने गरीबों और प्रवासी मजदूरों तक अनाज मुहैया कराने में अहम भूमिका अदा की है। पंचायती राज दिवस के मौके पर पीएम मोदी ने एकीकृत ई ग्राम स्वराज पोर्टल लॉन्च किया। इसके साथ ही स्वामित्व योजना की भी शुरुआत की गई। उन्होंने देश भर के पंच और sarpanch को सम्मानित किया। पीएम मोदी ने कहा कि कोरोना की बीमारी ने बहुत कुछ बदल दिया है। प्रधानमंत्री ने कहा कि कोरोना संकट ने सबसे बड़ा संदेश दिया है कि अब लोगों को आत्मनिर्भर बनना ही पड़ेगा। जिला पंचायतों को आत्मनिर्भर बनना पड़ेगा। सरकार ने पंचायतों को मजबूत करने के लिए काफी कदम उठाए हैं। आज गांवों में 1.5 लाख ब्रॉडबैंड कनेक्शन पहुंच गए हैं। इन सारे बदलावों ने ही लोगों को डिजिटल मंच से जोड़ा है। सरकार ने मोबाइल की यूनिटें लगाई हैं जिससे सस्ते स्मार्टफोन गांवों तक पहुंच सके। पीएम मोदी ने इस मौके पर ई ग्राम स्वराज पोर्टल और ऐप और स्वामित्व योजना भी लॉन्च की। इस पोर्टल के जरिए ग्राम पंचायतों का लेखा जोखा किया जाएगा। इस पोर्टल और ऐप से पंचायत के विकास कार्यों के फंड की जानकारी होगी। इसमें विकास कार्यों की पूरी जानकारी गांवों के लोगों को मिलेंगे। इससे पारदर्शिता भी बढ़ेगी और काम तेजी से होगा। ई ग्राम स्वराज से पंचायतें और सशक्त होंगे। स्वामित्व योजना से ड्रोन के जरिए पूरे गांव की संपत्ति का लेखा जोखा दिया जाएगा और स्वामित्व का प्रमाण पत्र सौंपा जाएगा। इससे मालिकाना हक को लेकर गांव में जो झगड़े होते हैं वो खत्म हो जाएंगे और मालिकाना हक मिलने से संपत्ति के आधार पर बैंक से लोन लिया जा सकेगा। इस योजना को महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और कर्नाटक सहित 6 राज्यों में शुरू किया जा रहा है। इसके बाद इसमें सुधार करके पूरे देश में लागू कर दिया जाएगा। पीएम मोदी ने कहा कि कोरोना संकट में गांवों से जो जानकारी मिल रही है वो बड़ी बात हुई है। इस बीमारी से निपटने के लिए सिर्फ एक ही मूल मंत्र है, 2 गज दूरी।
प्रधानमंत्री मोदी ने इसके बाद पंचायतों के मेंबर से बातचीत शुरू की, जिसमें जम्मू कश्मीर के पंचायत मेंबर से शुरुआत हुई। भारत में पंचायती राज की नींव काफी पहले पड़ चुकी थी। इसी के चलते ब्रिटिश शासनकाल में साल 1882 में लॉर्ड रिपन ने स्थानीय स्तर पर प्रशासन में लोगों को शामिल करने की कुछ कोशिश की थी। इसके बाद साल 1930 और 1940 में कई प्रांतों में पंचायती राज से जुड़े कानून बनाए गए। गांधी जी के आग्रह पर संविधान के नीति निर्देशक तत्वों में अनुच्छेद 40 के तहत पंचायती राज को शामिल किया गया। भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत 1952 में की गई, लेकिन आम जनता इस कार्यक्रम से सीधे तौर पर जुड़ नहीं पाई। इसी समस्या के निदान के लिए बलवंत राय मेहता की अध्यक्षता में 1957 में एक समिति गठित की गई और इस समिति ने अपनी रिपोर्ट में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के लिए त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की वकालत की। राष्ट्रीय विकास परिषद ने भी इस समिति की सिफारिशों को सही माना। वहीं बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिशों के आधार पर सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश ने अपने यहाँ कुछ क्षेत्रों में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण को लागू किया गया। इसकी सफलता देखकर सबसे पहले राजस्थान राज्य ने 2 अक्टूबर 1959 को अपने यहाँ नागौर जिले में पंचायती राज की औपचारिक शुरुआत की। उसके बाद दूसरे राज्यों में भी पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया गया। बाद में पंचायती राज को और अधिक बेहतर बनाने के लिए 1977 में अशोक मेहता समिति गठित की गई। इस समिति ने पंचायती राज को द्विस्तरीय बनाने का सुझाव दिया, लेकिन इस समिति की सिफारिशों को देश में उस वक्त चल रहे राजनीतिक अस्थिरता के कारण लागू नहीं किया जा सका। योजना आयोग ने साल 1985 में ग्रामीण विकास और निर्धनता उन्मूलन कार्यक्रमों के लिए प्रशासनिक प्रबंध विषय पर JVK Rao की अध्यक्षता में एक समिति गठित की। इस समिति का मानना था कि विकास प्रक्रिया का धीरे धीरे नौकरशाहीकरण हो गया है, जिससे पंचायती राज प्रणाली के विकास में बाधा पड़ी है। ग्रामीण विकास मंत्रालय ने LM Singhvi की अध्यक्षता में 1986 में एक और समिति का गठन किया। इसका उद्देश्य पंचायती राज व्यवस्था की जांच करना था। इस समिति ने पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश की। बहरहाल इसी क्रम में कुछ असफल प्रयासों के बाद संसद ने संविधान के 73वें संशोधन के जरिए पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता दे दी। संविधान में भाग 9 को जोड़ा गया, जिसका शीर्षक पंचायत रखा गया। इसमें अनुच्छेद 243 से अनुच्छेद 243 ओ तक में कई प्रावधान किए गए। इसके अलावा संविधान में 11वीं अनुसूची भी जोड़ी गई। इसमें पंचायतों के काम के लिए 29 मद हैं और इसका जिक्र अनुच्छेद 243 जी में किया गया है।
73वें संविधान संशोधन अधिनियम में प्रत्येक राज्य में 3 स्तरीय प्रणाली का प्रावधान है, अर्थात ग्राम, मध्यवर्ती और जिला स्तर पर पंचायत प्रणाली। अधिनियम के तहत पंचायती राज प्रणाली के आधार के रूप में ग्राम सभा का प्रावधान है। इस प्रकार ग्राम सभा गांवों का एक संगठन है जिसमें किसी पंचायत क्षेत्र के सभी पंजीकृत मतदाता शामिल होते हैं। पंचायतों में ग्राम, मध्यवर्ती और जिला स्तर की पंचायतों के लिए सभी सदस्यों का चुनाव सीधे जनता द्वारा किया जाएगा। मध्यवर्ती और जिला स्तर की पंचायतों के अध्यक्ष का चुनाव अप्रत्यक्ष तौर पर पंचायतों के चुने हुए सदस्यों द्वारा किया जाएगा। अधिनियम में ये प्रावधान भी है कि पंचायत क्षेत्र की कुल आबादी में अनुसूचित जाति की आबादी के अनुपात में प्रत्येक स्तर की पंचायत इन वर्गों के लिए स्थान आरक्षित रखेगी। अधिनियम में किसी पंचायत में स्थानों की कुल संख्या के कम से कम 1/3 स्थान महिलाओं के लिए आरक्षित रखने का भी प्रावधान है। कुछ राज्यों जैसे बिहार, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में महिलाओं के लिए 50% आरक्षण का प्रावधान लागू है। अधिनियम में प्रत्येक स्तर की पंचायत के लिए 5 वर्ष के कार्यकाल का प्रावधान है, लेकिन कार्यकाल से पहले भी इसे भंग किया जा सकता है। पंचायत में चुनाव लड़ने की न्यूनतम आयु 21 साल है। पंचायतों के सभी चुनावों के आयोजन करने की शक्ति राज्य चुनाव आयोग के पास होती है। 73वें संविधान संशोधन के तहत gram panchayat को कुछ कर लगाने की शक्तियां दी गई है। साथ ही राज्य की समेकित निधि से पंचायतों को सहायता अनुदान का भी प्रावधान किया जा सकता है। राज्य का राज्यपाल पंचायतों की वित्तीय स्थिति की समीक्षा के लिए हर 5 साल पर राज्य वित्त आयोग का गठन करता है। इस अधिनियम के प्रावधान जम्मू कश्मीर, नागालैंड, मेघालय और मिजोरम राज्य में तथा कुछ अन्य क्षेत्रों में लागू नहीं होंगे। हालांकि कुछ खास कमियों के चलते पंचायती राज को वो सफलता नहीं मिल पाई है जिसकी उम्मीद थी। इसकी कमी पंचायतों में भ्रष्टाचार, धन की कमी, कार्यों में हस्तक्षेप और पंचायतों का राजनीतिकरण है। फिलहाल पंचायतों के डिजिटलीकृत होने की वजह से इन कमियों पर अंकुश लगेगा और आने वाले वक्त में पंचायतों के जरिए सत्ता के विकेंद्रीकरण में भी मदद मिलेगी।